नमस्कार, मैं हूँ Anju Dokania और आज मैं आपके लिए फिर से एक नई कहानी लेकर आई हूँ, जिसका शीर्षक है Dusri Paari Ka Vo Pehla Din. सोचा था आज देर से सोकर उठूंगा क्योंकि यह एक बंधन मुक्त सुबह होगी, किंतु शरीर जो इतने वर्षों से चली आ रही दिनचर्या का अभ्यस्त रहा था, उसने नियत समय सुबह के साढ़े पाँच बजे आंखें खोल दी। अब शरीर का भी क्या दोष, उस बेचारे को तो नहीं पता था कि सुबह से विगत का रूटीन बदलने वाला है। मस्तिष्क को तो ज्ञात है, किंतु शरीर को अभ्यस्त होने में समय लगेगा। मजे की बात तो ये है कि पत्नी जिसे आज ना तो सुबह के नौ से पहले टिफिन तैयार करना है और ना ही सुबह साढ़े आठ तक नाश्ते को टेबल तक पहुंचाना है, वह भी पाँच बजे बिस्तर छोड़ चुकी थी। मार्च की आज पहली तारीख है। सर्दी वैसे तो विदा हो चुकी है, पर उसका गुलाबीपन प्रातः की हवाओं में बरकरार है। ड्राइंग रूम के फ्लावर बेस में सजा फूलों का बुके याद दिला रहा था कि इन शाख से कटे फूलों की तरह सरकारी दफ्तर से तुम्हारा नाता भी कट चुका है। बुके और चंदमालाएं विदा समारोह के साक्ष्य रूप में विद्यमान हैं, किंतु वह खुश है पैंतीस वर्षों की गुलामी से आजाद होने पर। बच्चे सेटल हो गए, स्वयं का आशियाना बन गया, बस और क्या चाहिए था। आजादी के पहले दिन देर तक सोने का प्लान तो फ्लॉप हो चुका था। मैंने पत्नी को देखा और पत्नी ने मुझे। दोनों के होठों पर एक बेबस सी मुस्कान घिरी हुई थी। अचानक कविता यानी कि मेरी पत्नी ने मुख मुद्रा से बेबसी को छिटकते हुए कहा, जाइए, तैयार हो जाइए, आज हम लंबी मॉर्निंग वॉक पर चल रहे हैं। मेरे लंबे विवाहित जीवन के अनुभव ने यह सिखाया है कि पत्नियां जीवन में ज्यादा व्यवहारिक एवं दुनियादार होती हैं। अंततः सुबह की सैर के प्रस्ताव को न मानने का कोई कारण नहीं था। मेरे तैयार होने से पूर्व ही कविता रेडी हो चुकी थी। फाल्गुन का महीना ढलान पर था। मौसम में गुल हल्की गुलाबी ठंड का एहसास भर गया था। पतझड़ के कारण सड़क के दोनों ओर सूखे पीले पत्ते बिछे हुए थे। वृक्षों पर नई नवेली कोमल पत्तियां झांकने लगी थी। सुनसान शाम सड़क पर हम जैसे इक्का दुक्का सैर के शौकीनों के अतिरिक्त प्रकृति अपने ऊर्जावान स्वरूप में विस्तारित थी। पक्षियों की चहचहा चहचहाहट प्रकृति के नीरव मंच पर जैसे कोई राग छेड़ रही थी। मैं सोच रहा था कि जीवन की भागम भाग में हमने अब तक प्रकृति की इस मनोहारी छवि को कितना मिस किया।
बिना किसी गंतव्य के हम चलते जा रहे थे कि अचानक कविता ने कहा, आपसे एक महीने पहले रिटायर हुए बी सेवेंटीन वाले गुप्ता जी ने कोई प्राइवेट नौकरी कर ली है। उनकी पत्नी का कहना है कि स्वयं को व्यस्त रखने के लिए गुप्ता जी ने ये नौकरी की है। अपने समय को दूसरे के पास बंधक रखना और उसके एवज में कुछ धन प्राप्त करना, यही है नौकरी की परिभाषा। सिर्फ़ इतना भर ही नहीं, इसमें मान सम्मान और मानसिक शांति को भी गिरवी रखना होता है। मैंने इतने वर्षों नौकरी की है, किंतु तब वो जीवन की आवश्यकता थी। अब जब वह प्राथमिकताएँ नहीं रही तो अपने समय को बंधक रखने का औचित्य नहीं बनता। अब मेरे समय पर मेरा अधिकार है, मैंने उत्तर देते हुए कहा। किंतु गुप्ता जी की पत्नी का कहना है कि उन्होंने पैसे के लिए नहीं, बल्कि स्वयं को व्यस्त रखने को यह नौकरी की है। कविता ने कहा, अपनी स्वतंत्रता को बंधक रख कर ही क्या स्वतंत्र, क्या व्यस्तता पाना एकमात्र विकल्प है? हमने जीवन भर समाज से इतना कुछ लिया तो क्या समाज को इसका अल्पांश भी लौटाना हमारा कर्तव्य नहीं बनता? दूसरों के लिए करने को इतना कुछ है कि दिन भर का समय कम पड़ जाएगा। हम लंबा रास्ता तय कर आए थे। सड़क के मोड़ पर लाल फूलों के गुच्छों से लदा टेसू का पेड़ था और उसी के साथ एक चौड़ी कच्ची पगडंडी एक गाँव की ओर मुड़ती थी। हम दोनों इस मोड़ पर आकर रुक गए थे। आज के लिए इतनी सैर काफ़ी है, हमें अब लौटना चाहिए, मैंने कहा। देखिए, सामने कच्चे पक्के घरों का हरियाली भरा गाँव है। मैंने आज तक कोई गाँव नहीं देखा। क्यों ना हम कुछ देर के लिए इस गाँव में चले? कविता ने हुलसते हुए प्रस्ताव रखा। अनजान लोगों के बीच अचानक क्यों जाना क्या ठीक है? मैंने शंका प्रकट की। अनजान लोग भी जीवन में कभी कभी जान पहचान वालों से ज़्यादा अजीज बन जाते हैं। याद है, जब आपका स्कूटर सड़क पर खराब हो गया था तो एक अनजान लड़के ने ही आपकी मदद की थी और बाद में वही अनजान लड़का गौरव आपका इतना घनिष्ठ हो गया कि आप उसे छोटा भाई मानने लगे, कविता ने मुस्कुराते हुए कहा। लंबे विवाद में फंसने से बेहतर मैंने कविता के प्रस्ताव को मानने में ही भलाई समझी। इससे पहले गाँव वालों को हमने मौखिक रूप से दो माध्यमों से ही जाना था, पहला समाचार पत्र और दूसरा सिनेमा। समाचार पत्र बतलाता रहा कि कितने किसानों ने आत्महत्या की। यदि आत्महत्या से नहीं मरा तो बाढ़, लू या ठंड के प्रकोप से मरा होगा। अकाल मरना जहाँ लोगों की नियति हो, उसे गाँव कहते हैं। वहीं दूसरी ओर फिल्मी गाँव में एक गबरू जवान होता है, जो भ्रष्टाचार के विरुद्ध लड़ते हुए नाचता गाता और ढफली बजाता है। गाँव की छोकरियाँ लिपस्टिक और आई शेडो लगाए रंगीन लहंगों में ढफली की धुन पर पायल खनकाती हैं। छोकरियाँ जब नाच गाना नहीं करती तो नाम मात्र के कपड़ों में गाँव के तालाब में अटखेलियाँ करती है। किंतु इस गाँव में प्रवेश करने के बाद ना तो हमें कहीं किसी तालाब के दर्शन हुए और ना ही पायल खनकते रंगीन लहंगे। गाँव में रंगीन लहंगे भले ही नहीं थे, परंतु विभिन्न रंगों के फूलों का अभाव नहीं था। हमारी कल्पना से कहीं ज़्यादा सुंदर और साफ़ सुथरे घर थे वहाँ।